Welcome back to my channel और आप देख रहे हैं nox gaming. स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel पे। और आज मैं इस वीडियो में फेस कैम नहीं कर रहा हूँ, जल्दी से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ क्या है attack of undead. तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, channel सब्सक्राइब नहीं किया तो channel को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक का बटन दबा दें। तो जल्दी से मैं आपको गेम में एंटर हो जाते हैं और आपको बताते हैं इसमें आगे क्या है। तो गाइज़ ये मैं आपको पहले बता दूं कि ये पहले से ही एक आ चुका है, ये कोई नया चीज़ नहीं है। ये पहले call of duty के पीसी वर्जन के गेम में आ चुका है multiplayer मोड में। तो इसमें क्या है ना, एक ज़ॉम्बी क्लैशेस होते हैं multiplayer मोड में। सिंपल गेम है, बड़ी मज़ा आने वाली है। तो इसके कुछ रूल्स हैं जो कि COD mobile की वेबसाइट पे स्टेटेड थे, तो वो मैं आपको भी इस पूरे वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो ध्यान से थोड़ा सुने, तो गेम पे फोकस थोड़ा सा कम दें और ध्यान पे ध्यान से सुने। तो एक जो टीम होती है, full team of survivors loads into the match. अब इसमें होता क्या है कि आपका दस जो बंदे हैं वो सर्वाइवर्स होते हैं। पहले ही दस जो बंदे होते हैं, पाँच पाँच की टीम होती है, आपको मालूम है, एक कोई भी multiplayer मैप पे, और उस पर वो सर्वाइवर्स कहलाते हैं। वो ऑल टेन सर्वाइवर्स होते हैं। उसमें ना एक टेन सेकेंड का काउंटडाउन होता है, जिसमें भी जिसमें कि एक रैंडम सर्वाइवर, कोई भी एक रैंडम सर्वाइवर, जैसे अभी मैं वो बन गया हूँ, क्या नाम है, undead बन गया हूँ, यानी ज़ॉम्बी बन गया हूँ, काइंड ऑफ ज़ॉम्बी बन गया हूँ, तो वो टर्न हो जाएगा अपने आप undead साइड पे। अब वो पहला प्लेयर जो है ना, उसको गन चलाने की छूट मिली हुई है तब तक जब तक वो फर्स्ट किल कर ले, बिकॉज uh, अगर वो चाकू से मारने जाएगा तो हो सकता है मर जाए, देन गेम ही ख़त्म हो जाएगा। तो उसके लिए ना गन यूज़ करना ठीक है, वो गन यूज़ कर सकता है। पहला किल उसने कर दिया, उसके बाद जो ज़ॉम्बीज़ हैं उनको ना, जैसे मैं अभी मेली वेपन से अटैक कर रहा हूँ, उन्हें मेली वेपन से अटैक करना होता है। अब सर्वाइवर्स को क्या करना होता है, survivors has to choose their weapons from the custom loadout, जो आप लोग पहले से multiplayer मोड में सेट करते हो हमेशा से, तो उसी को आपको चूज़ करना होता है। और जब आप वो चूज़ कर लेते हो, देन उसमें आपको एक चीज़ और चूज़ करने को मिलती है, अ ट्रांसफॉर्म शील्ड और सैनिटरी गन ऑपरेटर स्किल्स। तो आपके पास ना कुछ पर्क्स आते हैं, लाइक अक्यूमेट किल्स और ये सब, आप मतलब जो आप चूज़ करते हो अपनी स्किल के हिसाब से, वो आपके पास पर्क्स आ जाते हैं राइट साइड बटन में। तो यार ये गेम तो ख़त्म हो गया, जल्दी से दूसरा गेम भी लोड कर लेते हैं। तो गेम लोड हो चुका है, तो अब ना undead प्लेयर्स के पास एक मीली स्किल्स होती है और एक ऑपरेटर स्किल होती है। मीली चला रहा है, मतलब आप मीली चलाओगे और साथ ही साथ एक ऑपरेटर स्किल चलाओगे। That is activated when increase the movement speed. जितना आप चलोगे, जितना ज़्यादा चलोगे, वो आपकी ऑपरेटर स्किल तभी एक्टिवेट होगी, पहले से एक्टिवेटेड नहीं मिलती है। तो ये attack of the undead mode था। अब यार सवाल ये उठता है कि आप जीतोगे कैसे ये मैच? तो भाई आप लोग का ना मेन ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव इस मोड में यही होता है to survive against the undead. अगर आप undead नहीं बने हो तो आपको ना सर्वाइव करना है till the end of the stipulated time which is being provided. यानी जो ऊपर आप देख रहे हो अभी मैं दो मिनट का या one point four seven minute का जो टाइमर ऊपर चल रहा है, तो उस टाइम के अंदर अंदर आपको बचना है, सर्वाइव करना है। ज़्यादातर लोग अब इसमें छुपने भी लगे हैं, हाइड हो जाते हैं। देखो अभी यहाँ पे भी आप देखना है कहाँ से छुप के भाई, ये तो चलो undead था लेकिन तब भी लोग छुपने लगे हैं। तो इसमें ना आपको बचना है टिल द एंड, मतलब स्पिरिचुअलिटी जो आपका टाइम है उस तक आपको बचना है। अब मैच दो तरह से ख़त्म हो सकता है, या तो आ, जो डिफेंडर्स हैं, काइंड ऑफ डिफेंडर्स कह लो, उनको बचे रहना है टिल दी टाइम, मतलब आपको undead ने नहीं मारा तो एंड ऑफ द टाइमर तक, मतलब टाइमर के एंड तक आप बचे रह गए, देन आप जीत जाते हो। नहीं तो आप अगर आप undead की टीम में हो देन आपको बंदे को मारना होगा, जैसे कि मैंने इस बंदे को मारा तो आप जीत जाओगे। तो आप undead कैसे बनते हो? आप undead तब बनते हो जब आप किसी undead ने आपको मार दिया या आपकी अपोजिट टीम ने आपको मारा, तो आप undead बन जाते हो। ये सिंपल सा फंडा है। वीडियो पसंद आया तो लाइक का बटन जरूर दबा दें। थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस, हमें रही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते। वीडियो थोड़ा छोटा था बिकॉज यार थोड़ा टायर्ड था मैं आज, तो कोई बात नहीं। अगला वीडियो बहुत धमाल कमाल से आने वाला है। अगला वीडियो होने वाला है डिस्कॉर्ड के बारे में, तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है यार अभी तक तो किसका इंतजार है, सब्सक्राइब कर डालो यार। बाय।
बिक जाएगा, जग में सब कहेंगे मर गया मादर चोद। एक दिन बिक जाएगा माटी में मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे रे रे बोल। एक दिन बिक जाएगा कुत्ते की मौत, जग में सब कहेंगे मर गया मादर चोद।